नमस्कार दोस्तों, Prelim Booster News Discussion में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं आज की इंपॉर्टेंट the Hindu news से। पहला जो टॉपिक है वो हैमबर्ग एक्शन प्लान को लेके है। हैमबर्ग एक्शन प्लान सबसे पहले आपको ये याद रखना है, जी ट्वेंटी समिट में इसे अपनाया गया था, एडोप्ट किया गया था। तो यूपीएससी इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकती है कि हैमबर्ग एक्शन प्लान कौन सी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है। तो ऑप्शन में चार पांच ऑप्शन हो सकते हैं, जैसे G twenty, S C O, BIMSTEC, तो ब्रिक्स। यहाँ हमें याद रखना है जी ट्वेंटी से रिलेटेड है ये हैमबर्ग एक्शन प्लान। और इंडिया की काफ़ी तारीफ की गई है इस एक्शन प्लान के अंदर में, और कहा गया है कि इंडिया ने काफ़ी सराहनीय काम किया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट लाने के लिए और इंक्लूसिव ग्रोथ लाने के लिए। और भी इंडिया, इंडिया ने काफ़ी अच्छा काम किया है ease of doing business establish करने के लिए, स्टार्टअप जो होते हैं हमारे वहाँ पे उनके फंडिंग प्रोविजंस के लिए और लेबर रिफॉर्म्स से संबंधित भी हमने काफ़ी अच्छा काम किया है। एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग, यानी जब कंपनीज बाहर देशों से लोन लेती हैं, बाहर देशों से, चाहे उनकी गवर्नमेंट हो या फिर वहाँ के बैंक्स हो या फिर वहाँ की कंपनीज हो, जब हमारी घरेलू कंपनीज बाहर देशों से लोन लेती हैं तो इस चीज़ को कहते हैं एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग। तो सबसे पहले आप ये याद रखिएगा, ये चीज़ सिर्फ कंपनीज के लिए और कॉर्पोरेट ग्रुप्स के लिए है। ऑब्जेक्टिव क्या होता है? ऑब्जेक्टिव ये होता है कि अगर मान लीजिए हमारी कंपनीज को अलाउ किया गया कि वो बाहर देशों से भी लोन ले सकें, तो उसको काफ़ी, कई बार ऐसा होता है कि बाहर देशों से काफ़ी कम दामों में, काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट पर लोन मिल जाता है, तो इससे इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट हो सकता है और जिस भी काम के लिए कंपनीज को कैपिटल की आवश्यकता है वो अपना काम पूरा कर सकते हैं। दो तीन चीज़ें आप याद रखिएगा, एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग से जो भी कंपनीज ये खरी-, अ, लेती हैं बाहर देशों से लोन, वो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट नहीं कर सकती, ये कंडीशन सरकार ने लगा के रखी है। और आरबीआई डील करती है इन सब चीज़ों से। एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग की लिमिट कितनी हो सकती है, ऐसा नहीं कि मर्जी चाहे कितना भी लोन बाहर देशों से ले सकती हैं कंपनीज, कुछ लिमिट होती है कि इतनी लिमिट तक वो ले सकते हैं, बाद में रेगुलेशंस हैं आरबीआई के। तो कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है कि जो एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग है उसके बीच में और एफडीआई या फिर एफआईआई के बीच में डिफरेंस क्या है। एफडीआई और एफआईआई के बीच में डिफरेंस क्या है वो तो देखिए एक टोटली अलग कंसेप्ट है, वो इस न्यूज़ से रिलेटेड नहीं है। लेकिन ईसीबी और एफडीआई में क्या कंसेप्ट है वो हम देख लेते हैं। मेनली देखिए ईसीबी जो है एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग है, ये तो बॉन्ड की तरह होते हैं, ये तो उधार ले रहे हैं, उधार बाद में चुकाना पड़ेगा इंटरेस्ट रेट के साथ में। लेकिन एफडीआई एफआईआई जो ये चीज़ें होती हैं ये तो काइंड ऑफ इक्विटी होती हैं। जैसे एफआईआई तो ये होता है ना, किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया, जो शेयर्स हैं वो खरीद लिए तो मैनेजमेंट में कई बार स्थान भी मिल जाता है अगर वो चाहें तो, वैसे मर्जी होती है। लेकिन ईसीबी में कोई मैनेजमेंट का कोई चक्कर नहीं होता, काइंड ऑफ बॉन्ड है, उधार ले रहे हैं पैसे, सौ रुपये उधार लिए हैं, ब्याज समेत बाद में लौटाने हैं। लेकिन एफडीआई एफआईआई ये पैसे उधार नहीं लेते, ये तो खरीद ही लेते हैं, शेयर्स ही खरीद लेते हैं, समझ गए, ये बेसिक डिफरेंस है। आगे चलते हैं नागालैंड पॉलिटिकल क्राइसिस। नागालैंड में फिर से पॉलिटिकल क्राइसिस पैदा हो गए हैं। फॉर्मर जो चीफ मिनिस्टर थे नागालैंड के टी आर जेलियांग, इन्होंने गवर्नमेंट फॉर्म करने का दावा पेश किया है। उनसठ एम एल एज की नागालैंड असेंबली है, इन्होंने कहा कि मेरे पास में इकतीस विधायकों का समर्थन प्राप्त है और गवर्नर को चिट्ठी दी है। तो यहाँ पे डिस्क्रिशन पावर देख लेते हैं हम, गवर्नर की कौन कौन सी डिस्क्रिशनरी पावर होती है।
डिस्क्रिशनरी पावर सबसे पहला तो ये है, देखिए जब मान लीजिए किसी भी पार्टी का बहुमत नहीं आता है, मान लीजिए एग्जाम्पल के साथ आपको बताता हूँ, 60 मेंबर्स हैं किसी असेंबली में, इलेक्शंस हुए, 31 चाहिए सरकार बनाने के लिए, लेकिन सभी पार्टीज के विधायक आए, एक के आए 21, एक के 20, एक के 19। तो अब मजबूरी है, मतलब मर्जी है गवर्नर की किसी भी दल को बुला सकती है सरकार बनाने के लिए, लेकिन इसमें भी एक कन्वेंशन है। वैसे आपको बताऊं तो कन्वेंशन ये है कि जिस पार्टी की सबसे ज़्यादा सीट्स होती है आमतौर पे गवर्नर को उसी को इन्वाइट करता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत डिस्क्रिशनरी पावर है यहाँ पे। कई बार जो केसेस हैं वो कोर्ट में जाते हैं, जैसे अभी देखने को मिला गोवा में क्या हुआ, गोवा में सबसे ज़्यादा जो सीट्स आई थी वो कांग्रेस की आई थी, फिर भी सरकार जो बनाई बीजेपी ने बनाई, जो इंडिपेंडेंट के साथ में मिलके। दूसरा जो है, जब मान लीजिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को डिसमिस कर दिया जाए, वो अपना जब कॉन्फिडेंस ना प्रूव कर सके, बहुमत ना प्रूव कर सके लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर में, तो आगे क्या होगा, उसमें भी थोड़ा बहुत डिस्क्रिशनरी पावर है गवर्नर की। या फिर जब हाउस को डिसॉल्व करना है कि नहीं करना है, जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो मेजोरिटी खो दे असेंबली के अंदर में, तब भी गवर्नर के पास में थोड़ा बहुत डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं। ठीक है, ये थोड़ा बहुत हमने जानने की कोशिश की डिस्क्रिशनरी पावर कौन कौन सी होती है गवर्नर की। आगे इराक देख लीजिए, इराक ने कहा कि मोसूल को आईएसआईएस के चुंगल से अब आज़ाद करवा दिया गया है। तो लोकेशंस इंपॉर्टेंट है मेनली। ये यहाँ पे देखिए मोसूल की लड़ाई चल रही थी, मोसूल की एक मस्जिद से बगदादी जो थे उन्होंने खलीफा घोषित किया था अपने आप को। और ये थोड़े और सिटीज़ हैं जिस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है यूपीएससी के द्वारा। फलूजा ये है, करबला है, आगे है अन नजफ, और यहाँ पे है अलकुट, बगदाद तो इनकी राजधानी है, फेमस है, समारा यहाँ पे है और अल बसरा यहाँ पे है। तो इंपॉर्टेंट है ये सिटीज़, एक बार नज़रों से निकाले गए हो तो क्वेश्चन आ जाए तो हम देख कर सकते हैं। मेनली बात यही है ना कि जिस प्रकार से अब यूपीएससी का क्वेश्चन पेपर आया था 2017 का, कुछ भी छोड़ने का मन नहीं करता, चाहे एक मिनट फालतू लग जाए, लेकिन कुछ छोड़ेंगे नहीं हम। ये इस बार की हमारी स्ट्रेटजी है। जो भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे, चाहे वो पीआईबी हो या फिर इकोनॉमिक सर्वे हो, इकोनॉमिक सर्वे का इस बार भी हमने डिस्कस किया था, अगली बार भी हम डिस्कस करेंगे। इस बार का ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैसे था नहीं और इसलिए हमने जो बिल्कुल जल्दबाजी से कवर किया था, लेकिन इस बार हम कुछ भी छोड़ने वाले नहीं हैं। पीडीएफ, कई बार पीडीएफ के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पीडीएफ कहाँ से मिलेगी। तो पीडीएफ तो देखिए आप OnlyIAS वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर जो नीचे ये फेसबुक का पेज है यहाँ पे भी आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ इसकी। साउथ सूडान, साउथ सूडान का छठा इंडिपेंडेंस डे पे हमारे प्रेसिडेंट ने मुबारकबाद दी उनको। छः साल हो गए हैं जब सूडान से अलग हो गए साउथ सूडान बना था। आज भी वहाँ पे सिविल वार जारी है, रिसोर्सेज के लिए लड़ाई जारी है और बहुत ज़्यादा इंस्टेबल कंट्री है, काइंड ऑफ फेल्ड कंट्री आप कह सकते हैं साउथ सूडान को। विभिन्न जो एथनिक ग्रुप्स हैं वहाँ पे लड़ रहे हैं साउथ सूडान के अंदर में। ये देखिए लोकेशन इंपॉर्टेंट है मेनली, यहाँ पे हाईलाइटर यूज़ कर लेते हैं। ये सूडान है, ये अलग हो गया था साउथ सूडान सूडान से। लैंडलॉक कंट्री है साउथ सूडान। ये देखिए सूडान लैंडलॉक नहीं है, ये मिलता है यहाँ पे रेड सी से, लेकिन सूडान जो है, साउथ सूडान जो है वो लैंडलॉक्ड है। थोड़े आसपास के देश भी आप देख लीजिए, यहाँ पे चड है, यहाँ पे कोंगो है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो, यहाँ पे तंजानिया है, कीनिया और इथोपिया। तो ये थोड़े बहुत देश हैं। <clears throat> अब हाईकोर्ट ने थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ तो नहीं है। हाईकोर्ट ने कहा कि जो हथियार दिए जाते हैं लाइसेंस के तौर पे, वो शादी ब्याह में यूज़ करने के लिए नहीं है, दिखाने के लिए नहीं है, वो सेल्फ डिफेंस के लिए है। और सरकार तुरंत एक नीति बनाए, एक पॉलिसी बनाए कि इस तरह से वेपन्स वेपन्स का खुलेआम जो प्रदर्शन होता है और जो लेविसनेस दिखाई जाती है वो बंद हो। इस तरह की चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं, सोसाइटी के लिए चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। कैसे सोसाइटी में जो आडंबर है आज काफ़ी ज़्यादा है, सोना जो लोग पहनते हैं, दिखाया जाता है कि किस प्रकार से सोसाइटी उन लोगों को तवज्जो दी जाती है जिनके पास में ज़्यादा सोना है, तो आर्म्स के संबंध में भी ये बात हम एग्जाम्पल के तौर पर दे सकते हैं। पीआईबी की डिस्कशन आगे हम कर लेते हैं। आसियाना एनेक्स, आसियाना एक बिल्डिंग है जो कि देहरादून के अंदर में है। ये जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अहमद, वो कई बार यहाँ पे रुकते थे। जैसे पहले तो आपको याद होगा जो राजधानी शिफ्ट होती थी वो शिमला में शिफ्ट होती थी, लेकिन प्रेसिडेंट का एक आप कह सकते हैं सेकंड निवास वैसे कह सकते हैं जो है उत्तराखंड में है, लेकिन फखरुद्दीन जो हमारे प्रेसिडेंट थे उनके बाद में किसी प्रेसिडेंट के द्वारा इसे यूज़ नहीं किया गया। 2016 के अंदर में इस जो ये कॉम्प्लेक्स है पूरा, जो ये बिल्डिंग है, इसको रिनोवेट किया गया है। हमारे प्रेसिडेंट अभी फिलहाल के प्रणब मुखर्जी, उन्होंने रिनोवेट किया और इस साल 2017 में फिर से 12 ड्वेलिंग यूनिट्स बनाए गए हैं ताकि प्रेसिडेंट के बोर्डिंग गार्ड जो बॉडी गार्ड्स हैं वहाँ पे निवास कर सकें। तो इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो सिर्फ इतनी है, <coughs> आशियाना कॉम्प्लेक्स काइंड ऑफ प्रेसिडेंट का जो दूसरा घर है वो कौन सी सिटी के अंदर में है, तो देहरादून उत्तराखंड के अंदर में है। अगला जो न्यूज़ है वो स्वयं से रिलेटेड है पीआईबी का। स्वयं क्या है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अपनी स्पीच में इसे लॉन्च किया स्वयं को। स्वयं देखिए एक मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज है। स्वयं की वेबसाइट पे आप जाइएगा, अभी आप डिस्कशन सुन रहे हो तो आप एक काम कीजिएगा, गूगल में फिल कीजिएगा ये स्वयं इस स्पेलिंग के साथ में, आपको जो वेबसाइट खुलेगी उसमें काफ़ी सारे ओपन कोर्सेज मिलेंगे आपको, सोशल साइंस से रिलेटेड, इंजीनियरिंग से रिलेटेड, जो भी आपका ऑप्शनल है, सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, आप अब थोड़ा बहुत लेक्चर्स वहाँ पे देख सकते हो जो भी अवेलेबल हो। तो जो भी स्टूडेंट्स जिनको एजुकेशन अच्छे से प्रोवाइड नहीं हो पाती तो वो क्वालिटी एजुकेशन, क्वालिटी लेक्चर सुन सकते हैं स्वयं पे। ये फायदा है स्वयं पोर्टल का। शिक्षित भारत उन्नत भारत। और इससे क्या होगा फायदा तो आपको पता ही है कि जो डिजिटल डिवाइड है आज शहरों और गांव के बीच में, वो डिजिटल डिवाइड है वो कम हो जाएगा और नॉलेज इकोनॉमी हमारी बन जाएगी। कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है वो इंपॉर्टेंट है, ministry of human resource development HRD ministry के द्वारा ये पोर्टल बनाया गया है स्वयं। चलते हैं अगली न्यूज की तरफ। नेशनल हाईवे नंबर 10, पहले नेशनल हाईवे नंबर 10 कुछ और था, अब इसकी नंबरिंग बदल दी गई है। और ये जो नेशनल हाईवे नंबर 10 है अभी नॉर्थ ईस्ट के अंदर में है, सिलीगुड़ी को जोड़ता है गंगटोक से, गंगटोक जो कि राजधानी है सिक्किम की। दार्जिलिंग के आसपास तनाव पैदा है, गोरखालैंड के रूप में एक अलग राज्य की मांग चल रही है, तो इस हाईवे को बंद कर दिया गया है प्रोटेस्टर्स के द्वारा। तो वहां पे जरूरी जो सामान की आपूर्ति है वह नहीं, नहीं हो पा रही है सिक्किम के अंदर। तो हमारे होम मिनिस्टर ने कहा कि वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को आप जल्द से जल्द इंश्योर कीजिए कि ये हाईवे है उस पर ब्लॉकेड ना हो।
तो काइंड ऑफ जो एसेंशियल आइटम्स हैं उनकी सप्लाई हो सके सिक्किम के अंदर में। तो कई बार देखिए जो ये वैसे तो नेशनल हाईवे नंबर अब इतने सारे हैं, 250 के आसपास हैं, सारे के सारे याद रखने की आवश्यकता नहीं है। अब 2015 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था नेशनल हाईवे के ऊपर में, वो नेशनल हाईवेज थे वो स्ट्रेटेजिकल इंपॉर्टेंट नेशनल हाईवेज थे, जैसे बॉर्डर के आसपास कोई जाता है, अब ये चिकन नेक के आसपास जाता है इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। तो काइंड ऑफ जो भी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंट नेशनल हाईवेज हैं उनके बारे में तो हमें थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। अगला है Brahmaputra and its tributaries. Brahmaputra की ट्रिब्यूटरीज के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि प्रेडिक्शन की बात, फ्लड फोरकास्ट यानी बाढ़ होने की बात की गई है। ब्रह्मपुत्र की जो सहायक नदियां हैं और ब्रह्मपुत्र में बाढ़ आ सकती है, तो ये काइंड ऑफ ब्रह्मपुत्र और उसकी ट्रिब्यूटरीज का मैप है। ब्रह्मपुत्र यहाँ से निकलती है, सांगपो नाम है, चाइना के अंदर में मानसरोवर लेक से निकलती है। हमारे इंडिया की बात करें तो असम और अरुणाचल प्रदेश दो स्टेट से गुजरती है और गिर जाती है बंगाल की खाड़ी में, बांग्लादेश में जाती है और फिर फाइनली बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो ये सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, मानस, सुबानसरी, धनसरी, दिबांग, लोहित, कपिली। वैसे कई बार जो यूपीएससी है काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाना चाहे तो काफ़ी डिफिकल्ट तो यूँ भी पूछ सकती है कि लेफ्ट बैंक जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो कौन सी है, राइट बैंक कौन सी है, या फिर इनको आप वैसे भी लगा दीजिए, लेफ्ट टू राइट लगा दीजिए। तो काइंड ऑफ एक जो कोड से आप याद कर सकते हो, जो मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया था, जैसे ऐसे है, लो दीदी सुभानसरी मन सती, जैसे मैंने तो ऐसे करके याद किया था, तो आप भी कुछ अपना कोड बना सकते हो। अब मैं बताता हूँ इस कोड का क्या मतलब हुआ। लो फॉर लोहित, दीदी का मतलब डी फॉर दिबांग, दिहांग, सुब और सुबानसरी, एम ए का मतलब मानस, और संखोस का मतलब संतोष, और आगे तीस्ता, टी आई फॉर तीस्ता। इस प्रकार से आप कोई कोड बना के याद कर सकते हो। देखिए काफ़ी लंबा समय है, इस बार कोई चूक नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल do and die की ये बैटल है, कोई भी चूक नहीं होनी चाहिए। जो कुछ करना है अभी करना है, बाद में करने के लिए कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक्सक्यूजेज रह जाएंगे, तो कोई भी बहाना बाद में ना मिले, इसलिए बिल्कुल ज़बरदस्त तैयारी करनी है। आगे क्या है, एक छोटा सा फैक्ट ये भी है कि नामचा बारवा ये सिंटैक्सिकल बैंड होता है यहाँ पे नामचा बारवा के पास में, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं वही। कोरिया के साथ में हमारे देखिए जी ट्वेंटी में मुलाकात हुई कोरिया के, जो साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट हैं उनके साथ में। साउथ कोरिया के साथ में हमारे रिलेशंस कैसे हैं, अच्छे रिलेशंस हैं। साउथ कोरिया की काफ़ी सारी कंपनीज ने हमारे देश में इन्वेस्ट किया है और सेम से सिचुएशन है, दोनों का विभाजन हुआ, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया, हमारा भी पाकिस्तान के साथ विभाजन हुआ। साउथ कोरिया डेवलपमेंट करना चाहता है, नॉर्थ कोरिया तंग करके रखता है, हमारे साथ भी ऐसा ही है, हम डेवलपमेंट करना चाहते हैं, पाकिस्तान तंग करके रखता है। न्यूक्लियर पावर भी है नॉर्थ कोरिया के पास में, पाकिस्तान के पास में भी है। तो काइंड ऑफ रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं। बाकी बताने के लिए कुछ भी नहीं है इतना ज़्यादा, लोकेशंस देख लीजिए, पीआईबी के अंदर में था इसलिए हमने डिस्कस किया। लोकेशन यहाँ पे है, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया।
आगे है सब उड़े सब जुड़े। ये सब उड़े सब जुड़े काइंड ऑफ एक स्कीम है रीजनल कनेक्टिविटी। ये मिनिस्ट्री ऑफ स्कीम तो नहीं कह सकते, मतलब एक मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई थी जिसमें काफ़ी सारे स्टेक होल्डर्स ने पार्टिसिपेट किया था। अब हाल फिलहाल में एक सरकार ने स्कीम चलाई थी उड़े देश का आम नागरिक, उसके बाद में रीजनल जो कनेक्टिविटी है उसको और ज़्यादा कैसे बढ़ाया जा सकता है उसकी चीज़ के लिए डिफरेंट जो स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे मिनिस्ट्री के डेलीगेट्स, कंपनीज जो जिनकी फ्लाइट्स हैं, यानी जो स्पाइस जेट, इनके लोग, टूर ऑपरेटर्स, कार्गो ऑपरेटर्स, ये सब मिले हैं। तो उस मीटिंग को नाम दिया गया है सब उड़े सब जुड़े। तो काइंड ऑफ पूछा जा सकता है यूपीएससी के द्वारा, सब उड़े सब जुड़े क्या है, कोई स्कीम है, पैसा दे रहे हैं, क्या है क्या ये? तो बस यही है, याद रखिएगा कि ये एक मीटिंग हुई थी और ताकि रीजनल कनेक्टिविटी को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा। नॉर्मल सी बात है, एक बार याद आ गया तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ही होगी इसमें तो। आगे टर्की, टर्की में क्या हुआ है, बाईसवीं वर्ल्ड पेट्रोलियम कांग्रेस की मीटिंग हुई इस्तांबुल टर्की के अंदर में। तो इंडिया ने हाल फिलहाल में हेल्प लॉन्च किया था, आपको याद होगा, हेल्प मतलब hydrocarbon exploration and licence policy. हमने एडिटोरियल की वीडियो में काफ़ी डिटेल से इस पॉलिसी को डिस्कस किया था। तो हमारे जो पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया। तीन साल में एक बार होती है ये मीटिंग, और पेट्रोलियम जैसी चीज़ों और गैस इंडस्ट्री के लिए ओलंपिक्स कहा जाता है इस चीज़ को, जो मीटिंग होती है हर तीन से तीन साल में एक बार पेट्रोलियम कांग्रेस। तो हमारी हेल्प जो पॉलिसी है वो हम वहाँ पे प्रमोट, हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर ने वो उसको प्रमोट कर रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए हमारे देश के अंदर में, बाहर से कंपनीज आएँ हमारे देश में इन्वेस्ट करें तेल को एक्सप्लोर करने के लिए, गैस को एक्सप्लोर करने के लिए। टर्की की लोकेशन तो यहाँ पे है, ये टर्की है, ग्रीस, बुल्गारिया, सुबह हमने डिस्कस किया था, यहाँ पे साइप्रस भी है, ये रहा, एडिटोरियल की वीडियो में डिटेल से डिस्कस किया था। ये सीरिया, जॉर्जिया, अजरबैजान। स्कीम्स, हमने स्कीम्स की शुरुआत करी थी, youth affair and sports department की हमने स्कीम डिस्कस कर ली थी सारी की सारी। तो ये आज हम थोड़ा बहुत बेसिक्स कवर करेंगे। कई बार आपको लगेगा जो स्कीम हम कवर कर रहे हैं काफ़ी बेसिक्स हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हम बिल्कुल बेसिक्स ऐसे सिंपल कवर करेंगे। बेसिक्स जो हैं काफ़ी ज़्यादा उनको जल्दी से कवर करेंगे ताकि कुछ छूट ना जाए। और जो नई स्कीम्स हैं, मेन हमारा जो फोकस रहेगा वो नई स्कीम्स रहेंगी जो हाल फिलहाल में पिछले दो तीन साल में चलाई गई हैं, जिन पे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आता है, लेकिन छूटे ना कुछ भी, इसलिए बेसिक्स भी हम कवर करेंगे। देखिए, ministry of human resource development जो है <clears throat> कॉन्करेंट लिस्ट में आता है, जो एजुकेशन है। दो डिपार्टमेंट्स हैं एचआरडी मिनिस्ट्री के अंदर में आते हैं, एक है स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी, दूसरा है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन। काफ़ी सारी चीज़ों पे फोकस करता है, मेनली जो वीकर सेक्शंस हैं उन पे काफ़ी सारी कमेटीज बना के रखी है। National monitoring committee for minorities, national monitoring committee for S C S Ts, disabilities, काफ़ी सारी कमेटी बना के रखी है इस मिनिस्ट्री ने। National scheme for incentives to girls for secondary education, और इन सब पे क्वेश्चन नहीं बनते, लेकिन इस पे क्वेश्चन इस चीज़ पे बन सकता है कि एंटी रैगिंग वेब पोर्टल जो कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आता है। वैसे देखिए 90% लोग तो जानते ही होंगे क्योंकि रैगिंग से रिलेटेड चीज़ है। रैगिंग होती है कॉलेजेस में, तो काइंड ऑफ कॉलेजेस के अंदर आता है तो एचआरडी के अंदर में आता हुआ। लेकिन कई बार जो एग्जाम के प्रेशर में अगर दिमाग अच्छे से काम ना करे तो कई बार क्वेश्चन गलत हो जाता है। हम होम मिनिस्ट्री भी क्लिक कर सकते हैं अगर ऑप्शन में हुआ तो। तो याद रखिएगा जो एंटी रैगिंग वेब पोर्टल है ये आता है एचआरडी मिनिस्ट्री के अंदर में, एचआरडी मिनिस्ट्री।
चलते हैं आगे। Mid day meal scheme. Mid day meal scheme काफ़ी नॉर्मल है। पहली से आठवीं क्लास तक के बच्चों को खाना मिलता है गवर्नमेंट स्कूल्स में, लोकल बॉडीज़ के जो स्कूल्स है वहाँ पे, मदरसाज में और यहाँ स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर्स में भी। सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत में स्कीम चलाई गई है। और मकसद क्या है? मकसद काफ़ी सारे हैं कि एक तो देखिए न्यूट्रिशन मिलेगा बच्चों को, जो हिडन हंगर है उसके शिकार नहीं होंगे, माल न्यूट्रिशन के शिकार नहीं होंगे। दूसरा, विभिन्न धर्मों के लोग, विभिन्न जातियों के लोग, विभिन्न ग्रुप्स के लोग एक साथ मिलकर खाना खाएंगे तो वो चीज़ें जिसके बेस पे आज हमारे देश को बांटा जा रहा है उससे हमारे जो बच्चे हैं वो नहीं बटेंगे, ये फायदा है। इनडायरेक्टली कई बार ऐसे भी कहा जाता है, जो कि पॉइंट सही नहीं है वैसे, कि जो खाना बनाते हैं उसको एम्प्लॉयमेंट मिल रही है, लेकिन वो तो कोई खास एम्प्लॉयमेंट का पॉइंट हुआ नहीं। एक या दो वर्कर होते हैं खाना बनाने के लिए, तो इतना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट का स्कोप है नहीं। तो यूपीएससी कई बार फंसाने के लिए ये इस प्रकार के पॉइंट दे सकते हैं कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, तो एम्प्लॉयमेंट मेन ऑब्जेक्टिव है नहीं वैसे स्कीम का। आगे है तिथि भोजन। तिथि भोजन एक कंसेप्ट ऐसा है कि मान लीजिए कम्युनिटी द्वारा कम्युनिटी पार्टिसिपेट कर सकती है मिड डे स्कीम में भी। कैसे? मान लीजिए आज किसी परिवार में बच्चे का जन्मदिन है, कोई और दूसरा खुशी का मौका है, तो खाना प्रोवाइड किया जा सकता है स्कूल्स के अंदर में, मिड डे मील स्कीम के अंदर में। मान लीजिए मिड डे मील स्कीम में तो बेसिक खाना मिलता ही है, चावल या रोटी जो भी मिलता है, लेकिन अगर कोई कम्युनिटी पार्टिसिपेट करना चाहती है mid day scheme, mid day meal scheme में, तो वो क्या कर सकते हैं, वो कुछ एक्स्ट्रा प्रोवाइड कर सकते हैं, कोई स्वीट डिश, कोई नमकीन, कुछ और एक्स्ट्रा स्प्राउट्स, ऐसी चीज़ें प्रोवाइड की जा सकती हैं। तो ये है तिथि भोजन। अलग अलग नाम है इसका अलग अलग जगह पे। संप्रति भोजन असम के अंदर में, धाम हिमाचल प्रदेश के अंदर में, स्नेह भोजन महाराष्ट्र के अंदर में। ये सब याद रखने की आवश्यकता नहीं है, बस तिथि भोजन क्या है ये याद रखिएगा। जैसे विद्यांजलि हमने डिस्कस करा था, विद्यांजलि के बारे में क्वेश्चन आया था इस बारी, तो तिथि भोजन याद रखिएगा। आगे है सारांश। सारांश एक टूल है जो सीबीएसई एफिलेटेड स्कूल्स हैं वो अपने आप को कॉम्प्रिहेंसिवली यानी पूरा बड़े स्तर पर अपने आप को सेल्फ रिव्यू कर सकें, स्टूडेंट लेवल पे भी कौन सा स्टूडेंट किस प्रकार से काम कर रहा है और एग्रीगेट लेवल पे भी, उस चीज के लिए ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है सारांश। सारांश। उसके बाद में देखिए इसमें क्या है, टीचर्स को, स्कूल्स को, पेरेंट्स को, सबको एक लेवल पे, एक प्लेटफॉर्म पे लेके आता है ये सारांश इनिशिएटिव। अब कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं, काफी अच्छे क्वेश्चंस हैं। सातवीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत में 1956 में क्या ऐसा फैसिलिटेट किया गया था कि जो एक गवर्नर जो है वो दो या दो से अधिक स्टेट्स का गवर्नर हो सकता है, एक पर्सन दो या दो अधिक से अधिक स्टेट्स का गवर्नर हो सकता है। तो आपको बताना है क्या ये सही है गलत है। क्या गवर्नर चीफ एग्जीक्यूटिव होता है स्टेट का या फिर चीफ मिनिस्टर होता है? पार्ट फोर्थ जो है, नहीं पार्ट सिक्स है ये, पार्ट सिक्स जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो एप्लीकेबल नहीं होता जम्मू एंड कश्मीर पे। तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है। आंसर कहाँ मिलेंगे फिर से बताता हूँ, OnlyIAS dot com website पे जो मेन्यू में है वहाँ पे जाके आप आंसर्स देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आंसर देता नहीं क्योंकि जो डिस्कशन करी है अभी हमने, कम से कम आप उसके बेस पे क्वेश्चंस करोगे तो आप वो कभी डिस्कशन भूलोगे नहीं। एक बार अब डिस्कशन सुनी फिर क्वेश्चंस भी कर लिए तो काफ़ी कम चांस ऐसे रह जाते हैं कि आप उस चीज़ को भूल जाओगे, तो दोहरा फायदा हो जाता है। आगे है ईसीबी के बारे में, क्या जो ईसीबी में जो आरबीआई परमिट करती है ईसीबी की जो लिमिट है बढ़ाई है घटाई जा सके, तो ये क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। उसके बाद में है इन चार सिटीज़ को आपको नॉर्थ से साउथ लगाना है, जो अभी अभी हमने डिस्कस किया।
बगदाद, बसरा, मोसूल, फलूजा। हालांकि डिफिकल्ट क्वेश्चन ये हो जाएगा, लेकिन फिर भी अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन कई बार देखिए एक ही देश की सिटीज़ के बारे में तो नहीं पूछते, लेकिन यूं पूछ लेते हैं। एक मान लीजिए ईरान की राजधानी दे दी, इराक की राजधानी दे दी, बगदाद, तेहरान दे दिया, इस प्रकार से चार सिटीज़ दे देंगे बड़े, और यूपीएससी पूछ लेगी नॉर्थ टू साउथ लगाइए या फिर ईस्ट टू वेस्ट लगाइए। तो इसमें तो हमने एक ही देश के सिटीज़ को शामिल कर लिया, फिर भी काइंड ऑफ प्रैक्टिस के लिए है ये। कई बार कैसा होता है कि ऐसा होता है कि क्वेश्चन जो होते हैं इसके अंदर में हो सकता है कि डायरेक्ट आपको फायदा ना मिले, लेकिन ऐसा करते करते एक जो आर्ट है, एक टेक्निक आपके अंदर में डेवलप हो जाएगी जिसके बेस पे कई सारे क्वेश्चंस आप ठीक कर सकोगे फाइनल एग्जाम के अंदर में। मूक यानी मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज जो हैं, एक क्या नेशनल प्लेटफॉर्म है, ये कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया गया है, तो दोनों चीज़ों का आपको आंसर देना है। पांचवा क्वेश्चन है सर्व शिक्षा अभियान के बारे में, क्या ये स्टैचुरी बॉडी है, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 से स्टार्ट हुई थी, क्या ये डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ग्रीवेंसेस और जो ग्रीवेंसेस है उससे रिलेटेड है, कौन सा स्टेटमेंट इन, इन चारों में से सही है, ये आपको बताना है। रिकैप कर लें जल्दी से। स्कीम्स डिस्कस करी, ministry of human resource development की मिड डे मील स्किल्स, तिथि भोजन सारांश डिस्कस की, ये स्कीम्स डिस्कस करी। हिंदू में हमने हैमबर्ग एक्शन प्लान को डिस्कस किया, जो एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग है उनको डिस्कस किया, नागालैंड में पॉलिटिकल क्राइसिस को डिस्कस किया, गवर्नर की कौन सी डिस्क्रिशनरी पावर हो सकती है वो भी डिस्कस किया, Iraq, South Sudan weapons not for showing वो ये भी हमने डिस्कस किया। पीआईबी में हमने आशियाना एनेक्स को डिस्कस किया, स्वयं को डिस्कस किया, नेशनल हाईवे नंबर टेन को डिस्कस किया, ब्रह्मपुत्र के बारे में डिस्कस किया, कोरिया सब उड़े सब जुड़े के बारे में डिस्कस किया, टर्की में पेट्रोलियम कांग्रेस हुई है उसको भी डिस्कस किया। तो बहुत कुछ हमने आज डिस्कस किया, अब आप एंजॉय कीजिए आज की डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion. हो गया।